नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी ये पफ लगाने का सही तरीका। जैसे कुछ लोगों को ये पफ वाले ब्लाउज बहुत पसंद है और इसको सिलना भी बहुत आसान है और बड़ी आसानी से ब्लाउज सिल जाता है। तो इसके लिए हमें कुछ नहीं करना, एक सिंपल कटिंग करनी है। जैसे सादा ब्लाउज की कटिंग होती है तो इसमें हमें जैसे पीछे का पल्लर खुला हुआ होता है और आगे का पल्लर ये बंद वाला होता है, इस तरीके से होता है और सिंपल कटिंग है। तो इसमें हम पफ लगा लेंगे और एकदम फिटिंग भी अच्छी आती है। तो इसको भी लगाने का एक तरीका होता है कि जैसे चेस्ट कम है तो उसको हमें कैसे लगाना है, और अगर हैवी चेस्ट है वो पफ हम कैसे लगाएंगे, क्योंकि हैवी चेस्ट होती है तो उसका सीना थोड़ा सा नीचे होता है और छोटी चेस्ट है, बत्तीस चेस्ट है या चौंतीस चेस्ट है, उसका सीना थोड़ा ऊपर होता है। तो ये भी हमें टक्स के हिसाब से पफ को लगाना है, क्योंकि पफ हमारे एकदम फिट आएंगे तो ब्लाउज की फिटिंग भी अच्छी आएगी। चलिए मैं आपको बताती हूँ कि कैसे कैसे लगाना है। तो देखिए, जैसे पहले तो हमें अस्तर को कटिंग करना है, एकदम सिंपल कटिंग है, सादा ब्लाउज की कटिंग करते हैं उसी तरीके से। अगर आप पे कटिंग नहीं आती है तो आप हमारे चैनल में देख लें, ये वीडियो के नीचे हमारे चैनल का नाम आ रहा है Tailoring in Hindi चैनल, तो उस पर आप क्लिक कीजिए। उसके बाद आप देख रहे हैं ऊपर मोबाइल पे जो लिख के आ रहा है वीडियो, तो आप उस पर क्लिक कीजिए तो हमारा पूरा चैनल आ जाएगा। तो जो पफ लगाने का तरीका है और चेस्ट के हिसाब से छत्तीस चेस्ट, चौंतीस चेस्ट, तो मैंने बहुत सारे पफ वाले ब्लाउज बनाए हैं, तो आप उसमें देख लें। तो अब देखिए हमें क्या करना है, जैसे मुझे इसकी चेस्ट रखनी है बत्तीस और ये हैवी साड़ी है तो मैंने इसमें गुंजाइश ज़्यादा रखी है, क्योंकि ये दूसरे कस्टमर का ब्लाउज है तो उसने बोला है गुंजाइश हमें ज़्यादा चाहिए, तो हमने इसमें गुंजाइश ज़्यादा ली है, क्योंकि बाद में इसको खोल के थोड़ा सा ढीला भी कर सकते हैं। तो देखिए मुझे बत्तीस चेस्ट चाहिए, तो यहाँ पे मैं आठ इंच पे निशान लगा लूँगी। अब ये हमारा फिटिंग का हो गया। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे कि यहाँ पे पहले हमें बराबर करके जैसे हम टक्स का निशान लगाते हैं तो यहाँ पे हम देखिए दस इंच पे लगाएंगे। दस इंच पे हमारा ये बीच का रहेगा पफ, बीच का ये दस इंच पे रहेगा और दूसरी साइड भी हम इसी तरीके से निशान लगा लेंगे दस इंच पे। ये हो गया। अब देखिए हमें यहाँ पे भी दूरी रखनी है कि ये हमारा दोनों बराबर नहीं आ जाए। तो जैसे हमने यहाँ पे निशान लगा लिया है फिटिंग का, बत्तीस चेस्ट है तो आठ इंच पे ये हमने फिटिंग का निशान लगा लिया है। तो हम नीचे की जो प्लेट डालेंगे वो चार इंच पे डालेंगे, नीचे की साइड हमारी चार इंच पे प्लेट डालेंगे। यहाँ पे एक प्लेट भी डालनी है इसमें हमें। तो इसकी जो गहराई रहेगी वो हमारी करीब डेढ़ इंच की रहेगी। तो पहले हम यहाँ पे निशान लगा लें और ये तो हमने यहाँ पे दोनों साइड निशान लगा लिया है। तो देखिए कैसे लगाएंगे हम ये पफ को। तो यहाँ पे देखिए हम इसको ऐसे करके पहले एक प्लेट डाल लेंगे। एकदम सिंपल है ये ब्लाउज बनाना।
अब देखिए प्लेटें डाल ली हमने बराबर बराबर आनी चाहिए इस तरीके से। अब ये मान के चलिए हमारा ये बीच का सेंटर है, तो यहाँ पे हम निशान लगा लेंगे एक इंच पे। एक इंच होना चाहिए यहाँ पे ऐसे, इस तरीके से एक इंच हो गया। अब हम यहाँ पे कटोरी को रखेंगे तो इसका भी हम ये देख लेंगे, इस तरीके से आना चाहिए। तो इसको हम ऐसे करके रखेंगे अच्छे से, जिससे हमारा ये अंदर का कपड़ा अच्छे से आ जाए। तो देखिए हमारा ये निशान है, तो इसके ऊपर हमें सिलाई लगानी है और इसको ऐसे फैला लेंगे। अब देखिए इस तरीके से पूरा आ गया। अब दूसरी साइड भी इसी तरीके से लगाएंगे। यहाँ पे हमें इसको भी बराबर रखना है ऊपर की साइड से। अब देखिए बत्तीस चेस्ट है तो दो ये दोनों हमारे पप लग गए हैं और ये पप भी हमें अपनी चेस्ट के हिसाब से लेने हैं। जैसे हमारी बत्तीस चेस्ट है तो बत्तीस साइज के पप आते हैं और छत्तीस चेस्ट है तो छत्तीस साइज के। तो इस तरीके से हमारे पप लग गए। अब हमारा जो दूसरा कपड़ा है साड़ी वाला, उसमें भी हमें प्लेट डालनी है। इसको भी हमें ऐसे ही प्लेट डालनी है जैसे हमने इसमें डाली है अस्तर में। इसी तरीके से हम जो साड़ी का कपड़ा है उसमें भी प्लेट डालेंगे। तो हम यहाँ पे पहले दस इंच पे निशान लगा लेंगे ये बीच में, और फिटिंग का कपड़ा आठ इंच। अब हमारा यहाँ पे चार इंच पे आएगा और यहाँ पे लगा लेंगे कैंची का कट। अभी देखिए इसकी लंबाई ज़्यादा है तो मैं नीचे की साइड तुरपाई करूँगी, इसलिए मैंने इसकी लंबाई ज़्यादा ली है कपड़े की।
प्लेट की दोनों की लंबाई बराबर होनी चाहिए। इस तरीके से नाप लेंगे, यहाँ तक आएगी। अब देखिए इसमें हमने ये प्लेट डाल ली। अभी अस्तर को रखेंगे इसके ऊपर अच्छे से। पहले हम यहाँ पे एक बीच में सिलाई लगा लेंगे, जिससे क्या है बिल्कुल झोल नहीं आएगी। तो यहाँ पे आप इस तरीके से थोड़ा सा कच्ची भी कर सकते हैं। अब हम यहाँ पे आरूमल की कटिंग कर लेंगे, अपने जो अस्तर है उसके बराबर करनी है हमें सही से। अब देखिए अस्तर के बराबर हमने आरूमल की कटिंग कर ली है यहाँ पे देखिए। और इस पे मैं चौखूटा कपड़ा रख के गले को बनाऊंगी और नीचे से हम यहाँ पे तुरपाई कर लेंगे इस तरीके से। बहुत ही आसान है पफ लगाना। तो ये देखिए हमारी यहाँ पे प्लेटें भी बराबर आ रही हैं। तो अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी है, पफ लगाने का तरीका बताया है मैंने, एकदम सिंपल Simple Blouse बनाना चाहते हैं और आसानी से बनाना चाहते हैं, उसमें पफ लगाना चाहते हैं, तो बस आपको एक प्लेट डालनी है और ये पफ लगानी है। तो अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और लाइक ज़रूर करें, जिससे हमें पता चले कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है। अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं तो प्लीज़ आप हमें नीचे कमेंट करें। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।